Student welcome to NET CRACKERS. मैं Anurag Sharma इस चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूं। स्टूडेंट हमारा एग्जाम आने वाला है और ऐसे में आप सब प्रिपरेशन में बिजी होंगे। ऐसे में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके सब्जेक्ट के लिए बहुत ज़रूरी है, चाहे आप प्रिपरेशन कर रहे हो ugc net की, CUCET की, यूपीएससी की या किसी स्टेट सेट की, कुछ ऐसे टॉपिक जो हर जगह पॉलिटिकल साइंस के बच्चों को ज़रूर से पढ़ने होते हैं। हम आज ऐसे ही एक टॉपिक की बात करेंगे। हम बात करेंगे european union की। जी हाँ, european union अगर बात की जाए इसकी हिस्ट्री की तो आज तक की जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन रही हैं उन सभी के इतिहास में european union एक सबसे सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन मानी जाती है। नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित ये ऑर्गेनाइजेशन यूरोप की 27 कंट्रीज को एक साथ जोड़ती है for the economic policies, for the territorial integrity and citizenship में भी। इन ऑर्गेनाइजेशंस में अगर बात की जाए तो सार्क जैसी समिट्स की हम बात करें, आसियान की समिट्स की बात करें या यूएन की हम क्यों ना बात करें, ऑर्गेनाइजेशंस तो हमारे पास बहुत सारी हैं, बट उनके सक्सेस रेट के हिसाब से अगर उनको देखा जाए, जिन चीज़ों के लिए उनको स्टैब्लिश किया गया था, तो european union से ज़्यादा अच्छा काम आज तक कोई नहीं कर पाया है। तो स्टूडेंट आज हम लोग डिस्कस करेंगे european union के इतिहास को और उन सभी ट्रिटीज़ को जिसने european union को फाइनली स्टैब्लिश करने में हेल्प की। और हाँ, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं और वीडियोस को देख रहे हैं तो आप हमारे ऑनलाइन या ऑफलाइन कोर्सेज से जुड़ सकते हैं जो कि अवेलेबल है हमारी ई कक्षा ऐप पे। साथ ही हमारे पोस्टल नोट्स जो हिंदी या इंग्लिश दोनों ही मीडियम में अवेलेबल है, आप उनको परचेज कर सकते हैं। और हमारी ऑफलाइन क्लासेस जो दिल्ली में होती हैं आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट शुरुआत करते हैं european union के साथ, जिसमें सबसे पहले हम कुछ बेसिक पॉइंट्स को समझ लेते हैं european union से जुड़े। सबसे पहली बात तो इसकी मेंबर कंट्रीज की की जाती है, तो 27 मेंबर कंट्रीज को जोड़ के european union बनता है। पहले 2016 से पहले ये नंबर 28 था, देन इससे यूके बाहर चला गया। ब्रेक्सिट के बारे में आप सबने सुना होगा। अब ये नंबर रह गया है 27। अगर बात की जाए हेडक्वार्टर की तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। उर्सुला वॉन दार लेन ये इसके प्रेसिडेंट है, अभी करंट प्रेसिडेंट। बात की जाए ऑफिशियल लैंग्वेजेस की तो 24 लैंग्वेजेस हैं european union की, जिसमें से 3 वर्किंग लैंग्वेजेस में आती है, इंग्लिश, जर्मन एंड फ्रेंच। इसी के साथ साथ हम अब बात करते हैं european union की हिस्ट्री की। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे इस बात को लेके कि european union का आइडिया, इसके पीछे का क्या इतिहास है। यूं तो वियना की कांग्रेस जो 1814 में हुई, वहीं से नेपोलियन एरा के बाद ये बातें होने लगी थी कि यूरोप की इंटीग्रिटी के ऊपर बात किया जाए, पर उस समय इंपीरियलिस्टिक पावर्स जो थी वो स्टैब्लिश थी अलग अलग जगह और <coughs> एम्पायर हुआ करता ऑटोमन एम्पायर हुआ करता था। और इसी के साथ साथ अगर यूरोप की बात की जाए तो छोटे छोटे बहुत सारे स्टेट यहाँ पर फैले हुए थे। बट 100 साल के लगभग जब गुजर गए, 1914 का समय आता है, यूरोप को एक वॉर जो है घेर लेती है जिसका नाम है the great war, world war one. जी हाँ, 1914 से लेके 1990, सॉरी, 1918 तक की वॉर चली और इस बीच बहुत डिस्ट्रक्शन यूरोप ने झेला। 1919 में फिर फाइनली 1919 में आती है ट्रीटी ऑफ वर्सालिस हमारे सामने। ट्रीटी ऑफ वर्सालिस के अंदर बहुत सारे फैसले लिए जाते हैं, बट एक सबसे इम्पॉर्टेंट डिस्कशन जो होता है वो इस बात पे होता है कि क्यों ना यूरोप को इंटीग्रेट करने के लिए कुछ किया जाए, इन वॉर्स को ख़त्म किया जाए। तो ऐसे में जो एक आइडिया है वो आता है एक ऑर्गेनाइजेशन का, लीग ऑफ नेशन हमारे सामने आती है। बट अनफॉर्चुनेटली लीग को जिस चीज़ के लिए बनाया जाता है, यूरोप की इंटीग्रिटी को मजबूत करने के लिए, छोटे स्टेट्स को उनकी sovereignty, specially territorial sovereignty maintain करने के लिए, वो फेल हो जाता है। और 1933 आते आते लीग पे से जो विश्वास है यूरोपियन कंट्रीज़ का वो उठने लग जाता है। इसकी एक बड़ी वजह ये भी थी कि अमेरिका इस लीग का पार्ट नहीं था, तो यूरोपियन कंट्रीज़ में ज़्यादातर देश जो अमेरिका को फेवर करते थे या ये मानते थे कि अमेरिका सबसे बड़ा एक you know अलाई हो सकता है, उसके ना होने से ये एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई थी। फाइनली 1939 का समय आता है, जर्मनी पे you know Germany attack कर देता है पोलैंड के ऊपर, पोलैंड को हरा देता है। और ऑफकोर्स ये ऐसा समय था जब लीग की जो you know एक ऑफिशियल वे में जिस तरह से लीग चल रही थी वो बंद हो जाता है, लीग के सारे फंक्शंस क्लोज हो जाते हैं। और फाइनली 1946 के अंदर जाके जब you know world war to खत्म होती है तो लीग की जो पावर थी या लीग का जो स्ट्रक्चर था उसको डिसइंटीग्रेट कर दिया जाता है पूरी तरीके से। लीग ऑफिशियली 1946 में क्लोज हो जाती है। ऑल दो लीग के सक्सेसर के तौर पर देखा जाए तो यूनाइटेड नेशन हमारे सामने आया, पर यूरोप में ये बात उठने लगी कि क्यों ना हम भी कोई एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, एक इंटीग्रिटी को क्रिएट करें जो कि यूरोप को स्ट्रांग बना सके। ऐसे में स्विट्जरलैंड में 1946 में यूनिवर्सिटी ज्यूरिख में जाते हैं विंस्टन चर्चिल और एडवोकेट करते हैं एक आइडिया को, कहते हैं कि क्यों ना हम अमेरिका की तरह ही, जिस तरह से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ यूरोप को क्रिएट करें जो कि यूरोप की सभी कंट्रीज़ को एक ही साथ जोड़ सके। बट इस आइडिया पे जाने से पहले यूरोप ये चाहता है, यूरोपियन कंट्रीज ये चाहती हैं कि क्या हम एक साथ रह पाएंगे, इस पे विचार हो। तो चलिए सबसे पहले एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को या एक ऐसी कम्युनिटी को क्रिएट किया जाता है जो यूरोप को साथ में जोड़ सके। और ऐसे में आती है ट्रीटी ऑफ पेरिस जो कि 1951 में हुई। स्टूडेंट, तो ट्रीटी ऑफ पेरिस की अगर मैं बात करूं जो कि 1951 में आई, although treaty of Paris word आप बहुत बार सुनते हैं international relations के अंदर, बिकॉज पेरिस के अंदर बहुत सारी ट्रीटीज़ हमारे सामने आई, बट हम अभी european union की जो ट्रीटीज़ हैं उनके ऊपर फोकस कर रहे हैं। तो 6 कंट्री यूरोप की, जिसमें Belgium, Germany, France, Italy, Luxembourg and Netherland. In six countries ने मिलके दो कम्युनिटीज़ को क्रिएट किया बेसिकली। तो सबसे पहले हमारे आगे आती है European coal and steel community, जिसको ECSC के नाम से जाना जाता है। ये वो पहली कम्युनिटी थी जिसको क्रिएट किया गया स्पेशली कोल और स्टील को लेके जो व्यापार था, जो ट्रेड था, उसको लेके, उनके लॉस को लेके, ट्रेड पॉलिसीज को लेके इनको बनाया गया। साथ ही हमारे सामने आया यूरोपियन कोर्ट ऑफ जस्टिस, जिसको कोर्ट ऑफ जस्टिस भी कहा जाता है, और इन दो को 1952 में लाया गया। यूरोपियन कोल स्टील कम्युनिटी भी 1952 में स्टैब्लिश हुई और वहीं पर यूरोपियन कोर्ट ऑफ जस्टिस भी 1952 में after the treaty of Paris establish हुआ। स्टूडेंट, इसके बाद आती है हमारी दूसरी इंपॉर्टेंट ट्रिटी जो कि आई 1957 के अंदर। ये ट्रिटी ने बेसिकली यूरोप के अंदर क्रिएट किया एटॉमिक एनर्जी होल्ड करने वाली कंट्रीज को एक साथ। इसको यूरोटॉम ट्रिटी के नाम से भी जाना जाता है। इसके द्वारा European atomic energy community EAEC को स्टैब्लिश किया गया। इसको हम लोग शॉर्ट में कई बार यूरोटॉम ट्रिटी या यूरोटॉम भी कहा कहते हैं। Centre of European nuclear research, जो दुनिया का सबसे बड़ा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है, वो स्विट्जरलैंड में स्थित है, जहां पर लार्ज हाइड्रोन कोलाइडर बहुत सारी अलग अलग रिसर्च में लगा हुआ है। स्पेशली ब्लैक होल क्या है उसको समझने में, तो ये यूरोटॉम ही है जिसके अंदर सर्न भी काम करता है। स्टूडेंट, इसके बाद दो और ट्रिटीज़ की हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले आती है ट्रिटी ऑफ रोम, जो कि आती है 1957 के अंदर। इसके द्वारा यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी EEC को क्रिएट किया जाता है। इसी के बाद आती है ट्रिटी ऑफ मर्जर, जिसके अंदर यूरोप की तीन कम्युनिटीज़ को 1965 में ये ट्रिटी आई थी बेसिकली ट्रिटी ऑफ मर्जर, जिसके अंदर European coal and steel community, European atomic energy community and European economic community EEC, इन तीनों को मर्ज करके बनाई जाती है यूरोपियन कम्युनिटी। अब फाइनली ये तीन अलग अलग कम्युनिटी अकेले एक सिंगल कम्युनिटी यूरोपियन कम्युनिटी के अंडर आ जाती हैं। स्टूडेंट, इसके बाद आती है एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर हमें जिसको समझना है, डेनमार्क, आयरलैंड एंड यूके 1973 में यूरोपियन कम्युनिटी को ज्वाइन करते हैं। इसके बाद ग्रीस 1981 में, पुर्तगाल एंड स्पेन ज्वाइन करते हैं 1986 में। अब यूरोपियन कम्युनिटीज़ में जो नंबर है कंट्रीज़ का वो बढ़ता जा रहा है। ऐसे में शेंगन एग्रीमेंट आता है 1985 के अंदर आया था ये एग्रीमेंट, जिसमें कहा गया था कि विदाउट बॉर्डर लोगों का यहाँ से वहाँ जाना जो है with you know within the European community उसको अलाउ किया जाए। It came into force in 1995, उन्नीस सौ पचानवे में शेंगन एग्रीमेंट फोर्स में आया और उसके बाद जो बॉर्डर्स थे वो फ्री हो गए इन सभी कंट्रीज़ के।
इसके बाद आती है single European act 1986। Single European act again एक इंपॉर्टेंट एक्ट माना जाता है european union के लिए, बिकॉज इस एक्ट ने एक यूरोपियन करेंसी को क्रिएट करने की बात की, सिंपल सिंगल यूरोपियन करेंसी को। इसमें कहा गया कि जो इकोनॉमिकल पॉलिसीज़ हैं उनको you know एक तरह से कंबाइन किया जाएगा और एक ऐसी करेंसी का इस्तेमाल किया जाएगा जो यूरोप के ज़्यादातर देशों में चले। आगे चलकर यूरोप यूरो जो है वो एक you know currency के तौर पर european union में आया और लगभग 19 देश, 19 कंट्रीज जो हैं उन वो इस्तेमाल करती हैं यूरो को एज अ करेंसी। स्टूडेंट, इसके बाद हम लोग बात करते हैं दी मास्ट्रिक्ट ट्रीटी की, जो कि 1992 में आई। इस ट्रीटी को हम लोग the treaty of European Union के नाम से भी जानते हैं। इस ट्रीटी के आने के साथ ही जितनी भी यूरोपियन कम्युनिटीज़ थी, हमारी तीन important organisation, European coal and steel community, European atomic energy का कम्युनिटी और इसी के साथ यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी, इन तीनों कम्युनिटीज़ को मिला के जो यूरोपियन कम्युनिटी बनाई गई थी वो अब मिल गई है european union के अंदर। इसके सारे काम european union को अब सौंप दिए जाते हैं। इसी के साथ क्रिएट होती है यूरोपियन सिटीजनशिप, इसी के साथ क्रिएट होता है यूरोपियन सेंट्रल बैंक और आती है मॉनेटरी यूनियन। इसके साथ क्रिएशन होती है यूरो की। जी हाँ, एक ऐसी करेंसी जो यूरोप के 19 देश, 19 कंट्रीज जो हैं एक्सेप्ट करते हैं। इसमें 8 european union के जो मेंबर हैं, फॉर एग्जांपल क्रोएशिया जैसे देश, ये लोग इसको इस्तेमाल नहीं करते हैं, बाकी मोस्टली कंट्रीज़ को इस्तेमाल करती हैं। 19 कंट्रीज़ जो हैं वो इस्तेमाल करती हैं यूरो का। अब इन सारे स्टेप्स के बाद european union काफ़ी मजबूत हो चुकी थी। इनकी ट्रेड पॉलिसीज़, करेंसी और ऐसे बहुत सारे इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जो थी वो एक हो चुकी थी। ना सिर्फ इससे यूरोप की इंटीग्रेशन में हेल्प मिली, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी में हेल्प मिली, साथ ही यूरोप का जो ट्रेड था विद इन द यूरोप उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप के तौर पर इसको माना गया, क्योंकि इससे ट्रेड पॉलिसीज आसान हुई और जो लोकल you know traders थे उनको काफ़ी ज़्यादा इससे फ़ायदा होने लगा। स्टूडेंट, यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट ट्रेटी की हम बात कर लेते हैं, ट्रेटी ऑफ लिस्बन आई 2007 के अंदर। इससे पहले 2002 के अंदर हुआ ये था कि जो ट्रेटी ऑफ पेरिस 1951 में आई थी वो एक्सपायर हो गई थी, तो European coal and steel community के जितने भी वर्क थे वो ख़त्म हो गए थे। फाइनली वो कम्युनिटी डिसॉल्व हो गई थी, उसके सारे वर्क जो थे वो european union के पास आ गए थे। अब 2007 में जब लिस्बन ट्रेटी आई तो उसके साथ ही जो european union के मेंबर्स थे उनको अधिकार दिया गया कि अगर वो चाहें तो european union को छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर यूरो क्राइसिस की शुरुआत होती है इसी समय के बाद और यूरोप के अंदर आर्थिक मंदी देखने को मिलती है और तब इस तरह के कयास बढ़ने लग जाते हैं कि अब बहुत सारी कंट्रीज़ european union को छोड़ सकती है। बट एक पॉजिटिव आउटकम यहाँ देखने को मिलता है। european union अपनी ट्रेड पॉलिसीज़ के अलावा ह्यूमैनिटेरियन वर्क्स में भी बहुत ज़्यादा काम करती हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड.
बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलके यूए काम करता है और अफ्रीका में, एशिया में बहुत जगह european union इस तरह की जो ह्यूमैनिटेरियन वर्क है, चाहे वो फूड या शेल्टर से जुड़े हों, उसमें सपोर्ट करता है। इन चीज़ों को देखते हुए ये 2012 के अंदर european union को नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया। देखिए, दुनिया में 26 ऑर्गेनाइजेशंस को नोबेल पीस प्राइज दिया जा चुका है, जिनमें से एक european union भी है। इसके बाद समय आता है 2016 का, यूके डिसाइड करता है कि वो european union को छोड़ देगा और ब्रेक्सिट की शुरुआत होती है। फाइनली 2020 आते आते ये प्रोसीजर पूरा होता है और european union से यूरोप बाहर निकल जाता है, बट सॉरी यूके बाहर निकल जाता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये उठा कि जब यूके european union से बाहर निकला तो और बहुत सारी कंट्रीज़ ने इस चीज़ पे क्वेश्चन उठाया कि अब क्या उनको यूके साथ रहना चाहिए, और हो सकता है कि आने वाले फ्यूचर में हमें कुछ और कंट्रीज़ ईयू से बाहर जाती हुई नज़र आए। अब स्टूडेंट्स के बाद हम ईयू के स्ट्रक्चर को भी एक बार समझ लेते हैं कि क्या है european union का स्ट्रक्चर। स्टूडेंट स्ट्रक्चर की बात की जाए तो यहाँ पर यूरोपियन काउंसिल आता है, इसके बाद सेकंड है यूरोपियन पार्लियामेंट, जो यूरोप की सभी कंट्रीज़ के मेंबर्स को, मेंबर कंट्रीज़ को अलाउ करता है वोटिंग सिस्टम के अंदर। यूरोपियन कमीशन इसमें आता है, इसी के साथ आता है European court of audit, European court of justice इसके अंदर आता है, यूरोपियन सेंट्रल बैंक इसके अंदर आता है, और 2010 में आया European system of financial supervision हमारे सामने। इसके अंदर फिर आगे कई सारी ऑर्गेनाइजेशन, तीन मेन कम्युनिटीज़ इसके अंदर क्रिएट हुई। तो ये है स्ट्रक्चर european union का। अब यहाँ समझते हैं कि european union का इसके अलावा किन चीज़ों में स्पेसिफिकली अगर बात की जाए तो पैसिफिक और इंडिया के साथ क्या रोल है european union का। स्टूडेंट, तो ये थी european union की सारी ट्रीटीज़ जो अलग अलग समय पे हुई और जिनकी वजह से european union हमारे सामने आया एज ए सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन। अगर बात की जाए एशिया पैसिफिक स्ट्रैटेजी की, स्पेशली अगर इंडिया के कंटेक्स्ट में हम लोग समझें तो european union इंडिया के साथ मिलकर बहुत लंबे समय से काम कर रहा है। 2007 में ही हुआ था ईयू इंडिया समिट, उसके बाद ईयू इंडिया जो है एक बायलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन होता है, बीटा नाम से इसको जाना जाता है। और ईयू और इंडिया का जो बायलैटरल ट्रेड है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है पिछले एक दशक के अंदर, in the last one decade. यहाँ पर जो चाइना का one belt one road initiative है उसके अगेंस्ट ईयू ग्लोबल गेटवे नाम का एक नेटवर्क क्रिएट करना चाहता है, जिसमें इंडिया भी उसका पार्ट होगा। तो ऑफ कोर्स ट्रेड के पर्सपेक्टिव से इंडिया के लिए भी बहुत बेनिफिशियल रहने वाला है। वहीं बात की जाए ह्यूमैनिटेरियन हेल्प की तो लगभग 20 मिलियन लोगों को डायरेक्ट हेल्प पहुंचाता है European Union throughout the world with the different programs, different humanitarian programs. और साथ ही इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम समझें तो european union के साथ हमारी साझेदारी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप के तौर पर हमारे सामने आती है। तो स्टूडेंट, ये था european union के बारे में हमारा कंप्लीट लेक्चर। आई होप कि हर एक ट्रीटी को, सारे पॉइंट्स को आप लोगों ने अच्छे से नोट डाउन किया है और इसी तरह की और वीडियोस के लिए इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद दोस्तों।